प्रणाम गुरुजी, मेरा नाम कंसु सरोज, जिला अमेठी, उत्तर प्रदेश से। गुरुदेव, मैंने से बात किया और उसने मुझे गाली दिया और मेरे घर वालों को भी गाली दिया। और हमारे हिंदू भाई, आप गुरु किसे मानते हैं? Dineshwar Maharaj को ना मानते हो ना? तो उस वीडियो में क्या वो बोल रहा है, आप लोगों को पता होना चाहिए। तो आप उस वीडियो के कमेंट के नीचे क्या लिख रहे हो, जय माता दी, इसका मतलब क्या हुआ? आप गुरु Dineshwar Maharaj को मान रहे हो। गुरु क्या होता है? गुरु एक पिता के समान होता है और पिता का पिता का बदनामी आप लोग सह सकते हो क्या? अगर आप Dineshwar Maharaj को गुरु मानते हो तो जाओ उसकी वीडियो फिर देखो, अपना कमेंट वापस लो जो जय माता दी लिखे हो, और उसके बाद उसके कमेंट में फिर कमेंट करो और इतनी गाली लिखो, इतनी गाली लिखो उसमें कि उस उसका सर जो है शर्म से झुक जाए। और उसके बाद Dineshwar Maharaj के शिष्यों से डर लगने लगे उसे। और एक बात हमारे हिंदू भाई, जो सनातनी रहता है उस पर उंगली उठाने वाले हज़ारों रहते हैं, परंतु वो हज़ारों झुक जाते हैं, लेकिन एक सनातनी नहीं झुकता। और Dineshwar Maharaj जैसा गुरु आप लोगों ने दिमाग से निकाल दिया तो आप जन्म जन्म तक भटकोगे पृथ्वी पे, लेकिन ऐसा गुरु आपको कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि मैंने महसूस किया है और मैंने गुरु मंत्र भी लिया है, मुझे गुरु दीक्षा दिया है गुरुदेव ने, Dineshwar Maharaj ने, और मैंने तंत्र भी काटा है उन्हीं से। और एक बात, Dineshwar Maharaj से बहुत दो ढाई साल से करीब मैं वीडियो देख रहा हूँ और इन दो ढाई साल में मैंने बहुत कुछ महसूस किया हूँ और महसूस किया भी हूँ और देखा भी हूँ कि Dineshwar Maharaj से काफ़ी tantrik आकर टकराए और उनकी शक्तियाँ छीन गई। क्यों छीन गई? क्योंकि गुरुदेव सनातनी थे और वो सनातन सत्य पे चलते थे, इसीलिए वो लोग अधर्म कर रहे थे, इसीलिए वो उनकी शक्ति छीन गई। तूने गुरु के पास छः महीने एक साल था ना, और साले मैं तो तरस रहा हूँ दर्शन करने के लिए, यूपी में बैठा हूँ। तेरा तो सौभाग्य है कि तू इतने दिन था फिर भी नहीं समझ पाया, लेकिन हम यूपी वाले हैं, मैंने यहाँ रहते हुए समझ गया गुरुदेव कैसे आदमी है। तेरे ऊपर वार क्यों नहीं किया Dineshwar Maharaj ने, तुझे पता होना चाहिए, क्योंकि वो बंधन में पड़े हुए हैं। एक तरफ से उनकी शक्तियाँ कहती हैं कि गलत नहीं करना, दूसरी तरफ से तूने हुआ उनके पास था, उनकी सेवा किया और वो तुम्हें पुत्र की तरह मानते थे।